मत्ती रचित सूसमचार 27वा अध्याए जब भोर हुई तो सब महायाजकों और लोगों के पुरुनियों ने इश्यू के मार डालने की सम्मती की और उन्होंने उसे बांधा और ले जाकर पिलातुस हाकीम के हाथ में सौप दिया जब उसके पकड़वाने वाले यहुदा ने देखा कि वह दोशी ठराया गया है तो वह पच्टाया और वे तीस चान्दी के सिक्के महायाजकों और पुरुनियों के पास फेर लाया और कहा मैंने निर्दोशी को घात के लिए पकड़वा कर पाप किया है उन्होंने कहा हमें क तु ही जान। तब है उन सिक्कों को मंदिर में फेक कर चला गया और जाकर अपने आपको फासी दी। महायाजकों ने उन सिक्कों को लेकर कहा इन्हें भंडार में रखना उचित नहीं क्योंकि यह लोहू का दाम है। सो उन्होंने सम्मत्ती करके उन सिक्कों से परदेशियों के गारने के लिए कुमार का खेत मोल ले लिया। इस कारण वह खेत आज तक लोहू का खेत कहलाता है। तब जो वचन यर्मिया भषड़ता के द्वारा कहा गया था वह पूरा हुआ कि उन्होंने वे तीस सिक्के अर्थात उस ठहराय हुए मूल को जिसे इस्राइल की संतान में से कितनों ने ठहराया था ले लिये। और जैसे प्रभु ने मुझे आग्या दी थी वैसे ही उन्ह उन्होंने कुमार के खेत के मूल में दे दिया। जब यिशु हाकिम के सामने खड़ा था तो हाकिम ने उससे पूछा कि क्या तू यहुदियों का राजा है। यिशु ने उससे कहा तू आप ही कह रहा है। जब महायाजक और पुर्निये उस पर दोश लगा रहे थे तो उस उसने कुछ उत्तर नहीं दिया। इस पर पिलातूस ने उससे कहा क्या तू नहीं सुनता कि ये तेरे विरोध में कितनी गवाईयां दे रहे हैं। परंतु उसने उसको एक बात का भी उत्तर नहीं दिया। यहां तक कि हाकिम को बड़ा आश्चर्य हुआ। और हाकिम की यह रीती थी कि उस पर्व में लोगों के लिए किसी एक बंधवे को जिसे वे चाहते थे छोड़ देता था। उस समय बरब्बा नाम उनहीं में का एक नामी बंधवा था। जब वे इखटे हुए तो पिलातूस ने उनसे कहा तुम किसको चाहते हो कि मैं तुमारे लिए छोड दूँ बरब्बा को या ईश्य को जो मसी कहलाता है क्योंकि वे जानता था कि उन्होंने उसे दाह से पकड़वाया है। जब वे न्याई की गद्दी पर बैठा हुआ था तो उसकी पत्नी ने उसे कहला भेजा कि तु उस धर्मी के मामले में हाथ न डालना क्योंकि मैंने आ इन से पूछा कि इन दोनों में से किसको चाहते हो कि तुम्हारे लिए छोड़ दूँ उन्होंने कहा बरब्बा को पिलातुस ने उन से पूछा फिर यिश्य को जो मसी कहलाता है क्या करूं सब ने उससे कहा वे क्रूस पर चढ़ाया जाए। हाकिम ने कहा क्यों उसने क्या बुराई की है परंतु वे और भी चिला चिला कर कहने लगे वे क्रूस पर चढ़ाया जाए। जब पिलातुस ने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता परंतु इसके विपरीत खुलड होता जाता है तो उसने पानी लेकर भीड के सामने अपने हाथ धोए और कहा मैं इस धर् बबा को उनके लिए छोड़ दिया और ईश्यू को कोड़े लगवा कर सौप दिया की क्रूस पर चढ़ाया जाए। तब हाकिम के सिपाहियों ने ईश्यू को किले में ले जाकर सारी पल्टन उसके चहूं और इखटी की और उसके कपले उतार कर उसे किर्मिजी बागा पहन आया और कांटों का मुकुट गूथ कर उसके सिर पर रखा और उसके दाएने हाथ में सरकंडा दिया और उसके आगे घुटने टेक कर उसे ठटे में उड़ाने लगे कि हे यहुदियों के राजा नमस्कार और उस पर थूका और वही सरकंडा लेकर उसके सिर पर मानने लगे जब वे उसका ठठा कर चुके तो वे बागा उस पर से उतार कर फिर उसी के कपड़े उसे पहनाए और कुरूस पर चढ़ाने के लिए ले चले बाहर जाते हुए उन्हें शमौन नाम एक कुरेनी मनुश मिला उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा कि वे उसका कुरूस उठा ले चले और उस थान पर जो गुलगता नाम की जगए अर्थात खोपली का स्थान कहलाता है पहुँचकर उन्होंने पित मिलाया हुआ दाखरस उसे पीने को दिया परन्तु उसने चक कर पीना न चाहा तब उन्होंने उसे कुरूस पर चढ़ाया और चिठियां डालकर उसके कपड़े बांट लिये और वहां बैठकर उसका पहरा देने लगे और उसका दोश पत्र उसके सिर के उपर लगाया कि यह यहुदियों का रहने और एक बाएं कुरूसों पर चढ़ाये गए और आने जाने वाले सिर हिला हिला कर उसके निंदा करते थे और यह कहते थे कि हे मंदिर के ढाने वाले और तीन दिन में बनाने वाले अपने आपको तो बचा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो कुरूस पर से उतर इसी रीती से महायाजक भी शास्त्रियों और पुर्णियों समेथ ठठा करकर के कहते थे कि इसने औरों को बचाया और अपने आपको नहीं बचा सकता। यह तो इसराइल का राजा है। अब कुरूस पर से उतर आए तो हम उस पर विश्वास करें। उसने परमेश्वर पर भरोसा रखा है। यदि मैं इसको चाहता है तो अब इसे छुडा ले क्योंकि इसने कहा था कि मैं परमेश्वर का पुत्र हूँ। इसी परकार डाकू भी जो उसके साथ कुरूसों पर चढ़ाए गए थे उसकी निंदा करते थे। दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक उस सारे देश में अंधेरा चाया रहा। तीसरे पहर के निकट यिश्व ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा एली एली लमा शबक्तनी अर्थात हे मेरे परमेश्वर हे मेरे परमेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जो वहां खड़े थे उन में से कितनों ने यह सुनकर कहा वह तो एली आ को पुकारता है। उन में से एक तुरंत दोड़ा और स्पंज लेकर सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया। और उने कहा रह जाओ, देखें एलिया उससे बचाने आता है की नहीं। तब ईश्वर ने फिर बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये। और देखो मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फट कर दो टुकले हो गया, और धरती दोल गई, और चटाने तड़क गई, और कबरें खुल गई, और सोय हुए पवित्र लोगों की बहुत लोथें जी उठी, और उसके जी उठने के बाद वे कबरों में से निकल कर पवित पवित्र नगर में गए और बहुतों को दिखाई दिये, तब सुबेदार और जो उसके साथ ईशु का पहरा दे रहे थे, भुईंडोल और जो कुछ हुआ था देखकर अत्यंत डर गए, और कहा, सचमुच, यह परमेश्वर का पुत्र था, वहां बहुत सिस्त्रियां जो गलील से ईशु की सेवा करती हुई उसके साथ आई थी, दूर से यह देख रही थी, उन में मरियम मगदलीनी और याकुब और योसेस की माता मरियम और जब्दी के पुत्रों की माता थी, जब सांज हुई तो यूसुफ नाम अर्मतिहा का एक धनी मनुश्य, जो आप ही जुल चादर में लपेता और उससे अपनी नई कबर में रखा, जो उसने चटान में खुदवाई थी, और कबर के द्वार पर बड़ा पत्था लुड़का कर चला गया, और मरियम मगदलीनी और दूसी मरियम वहां कबर के सामने बैठी थी, दूसरे दिन जो तैयारी के दि जीते जी कहा था कि मैं तीन दिन के बाद जी उठोंगा, सो आग्या दे की तीसरे दिन तक कबर की रखवाली की जाए, ऐसा ना हो कि उसके चेले आकर उसे चुरा ले जाएं और लोगों से कहने लगें कि वे मरे हुओं में से जी उठा है, तब पिछला धोखा पहले से भी पिलातूस ने उनसे कहा, तुम्हारे पास पहरवे तो हैं, जाओ, अपनी समझ के अनुस्सा रखवाली करो, सो वे पहरवों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मुहर लगा कर कबर की रखवाली की.